आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि 67 BPSC prelims के लिए करंट अफेयर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट और सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग और सबसे ज़्यादा मेहनत करने वाला विषय है, उसको हम लोग कैसे कवर करेंगे। बिहार करंट अफेयर के लिए मैंने पहले ही वीडियो बना दी है, इसमें मैं नेशनल और इंटरनेशनल current affairs की बात करूँगा, ठीक है। तो जो भी इंटरेस्टेड है वो इस वीडियो को देख सकते हैं। देखिए, अब सबसे पहला क्वेश्चन है कि कब से कब तक का करंट अफेयर करना है, तो आपको एक साल का करंट अफेयर करना है। जैसे जनवरी 2022 के 23 तारीख को आपका प्रीलिम्स एग्जामिनेशन होने की संभावना है, मतलब हो ही जाएगी। तो जनवरी 2021 से लेकर के दिसंबर 2021 तक का पूरा करंट अफेयर आपको पढ़ने की ज़रूरत है, ठीक है। इतना करना ही पड़ता है। और BPSC पूरा एक जनवरी से लेकर दिसंबर तक का एक साल का क्वेश्चन जो है वो पूछती ही पूछती है। तो एक साल का करंट अफेयर आपको करके जाना चाहिए। अगर मान लीजिए आपके पास समय कम है या फिर एक साल का करंट अफेयर करना आपके लिए बहुत मुश्किल लग रहा है, तो कम से कम आठ महीने का ज़रूर करेंगे। अगर इतना भी नहीं कर पाते हैं तो कम से कम और कम से कम छः महीने का तो ज़रूर करेंगे। छः महीने से कम में जाएंगे ना तो BPSC आपको कम कर देगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं करना है, कम से कम छः महीने का करंट अफेयर ज़रूर पढ़ना है। लेकिन बेस्ट क्या होगा कि आप एक साल का करंट अफेयर करके जाएँ, समझ गए। अब बात कर लेते हैं कि कहाँ से करें करंट अफेयर, नेशनल और इंटरनेशनल। तो मार्केट में बहुत सारे चीज़ें अवेलेबल हैं, यूट्यूब पे बहुत सारे चीज़ें अवेलेबल हैं। किसी एक को पकड़िए और उसका इस्तेमाल कीजिए, उसके नोट्स बना लीजिए और उसको फॉलो कीजिए। या फिर मार्केट में बहुत सारे मैगजीन अवेलेबल है, किसी एक को पकड़िए और उसी को फॉलो कीजिए, चार से पाँच बार रिवीजन कीजिए और कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें ज़्यादा दिमाग लगाएंगे तो भटकते रह जाएंगे। करंट अफेयर को प्रिपेयर करने के चक्कर में पता चला कि सिर्फ करंट अफेयर ही प्रिपेयर करते रह गए और रिवीजन भी नहीं कर पाए, तो करंट अफेयर भी प्रिपेयर नहीं हुआ और हिस्ट्री ज्योग्राफी बाकी सब जो है वो सब भी छोड़ दिए। तो ज़्यादा भटकने की ज़रूरत नहीं है। जिस भी सोर्स को आप फॉलो कर रहे हैं, बहुत सारे यूट्यूब पे चैनल है करंट अफेयर के, नेशनल इंटरनेशनल के। मंथली वाइज अगर कोई कंपाइलेशन आता है, मंथली वाइज अगर कोई करंट अफेयर करवाते हैं तो उसी को नोट्स बना लीजिएगा, रिवीजन कीजिएगा बार बार, ठीक है। जैसे कि एडिटोरिया का मैगजीन आता है वार्षिकांक करके, इसी को पढ़ लीजिए और इसी को चार पांच बार पढ़ लीजिए, एकदम बेस्ट हो जाएगा आपका। स्पीडी का आता है वार्षिकांक, इसी को पढ़ लीजिए, बेस्ट हो जाएगा आपका। मंथली वाइज आपका प्रतियोगिता दर्पण आता है, मंथली वाइज कर लीजिए, नहीं तो इसका भी वार्षिकांक आता है, वो भी कर सकते हैं आप, ठीक है। बस आपको करना कहाँ से कहाँ तक है, टाइम पीरियड देख लीजिएगा, जनवरी से लेकर के दिसंबर 2021 तक का। जैसे कि स्पीडी का आप देखिएगा ना तो इसमें अक्टूबर तक का ही दिया हुआ है, इसमें भी आपका अक्टूबर तक का ही शायद दिया हुआ होगा, है ना। तो वो मंथ वाइज आप देख लीजिएगा, क्योंकि अक्टूबर तक पढ़ खाली इसी को पढ़ के जाएंगे तो आपका क्या होगा कि नवंबर और दिसंबर छूट जाएगा, है ना। और जबकि एग्जाम के लास्ट के जो महीने होते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। एग्जाम जनवरी में है तो दिसंबर, नवंबर, अक्टूबर, सितंबर ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इनको नेगलेक्ट करके नहीं जाया जा सकता है। तो क्या करेंगे कि कोई भी एक magazine one liner current affairs की उठाएंगे, सच एज एडिटोरिया, स्पीडी, दृष्टि आईएएस, घटना चक्र या जो भी है, यूट्यूब पे कोई वीडियो आता है उसको ठीक है, उसको लेकर के उसी को फॉलो अप करेंगे, अपने नोट्स बना लेंगे। इन सब किताब का नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है, यूट्यूब की वीडियो का नोट्स बनाने की ज़रूरत है, ठीक है। इन सब किताब के लिए मैं नहीं कर रहा हूँ, बस इस किताब को ही आप पढ़िएगा, चार से पाँच बार रिवीजन कीजिएगा, बेस्ट हो जाएगा। चार से पाँच बार रिवीजन कीजिएगा, ज़्यादा भटकने की ज़रूरत नहीं है। एक ही सोर्स को बार बार पढ़िए, यही अच्छा है। बहुत सारे सोर्स को एक बार पढ़ने से अच्छा है कि एक ही सोर्स को बार बार पढ़िए। तो एक कोई मैगजीन या कोई यूट्यूब चैनल फॉलो करते हैं तो वहाँ से जो है ना एक ही सोर्स को आप पकड़ के रखिए और उसी को कंटिन्यू कीजिए, चार पांच बार रिवीजन कीजिए, मैक्सिमम क्वेश्चन आप कवर कर लेंगे Current Affairs के। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि सारा का सारा कवर हो जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता है, किसी का नहीं होता है। तो मैक्सिमम करने की कोशिश कीजिए जितना आप कर सकते हैं। अब सवाल आता है कि बेस्ट क्या होगा, तो मेरे नज़रिए से बेस्ट क्या होगा कि आप दो मैगजीन को फॉलो करें। जैसे कि आप जो है ना एडिटोरिया का फॉलो कर रहे हैं तो इसके साथ में मिला लीजिए पीडी को मिला लीजिए, या एडिटोरिया को फॉलो कर रहे हैं तो आप इसके साथ में स्पीडी को मिला लीजिए। तो दो मैगजीन से पढ़ने से क्या होता है कि अब एडिटोरिया वाले भी तो इंसान ही हैं, है ना, तो ये कुछ चीज़ों को कवर कर पाते होंगे और कुछ चीज़ों को छोड़ देते होंगे। स्पीडी वाला भी वही है, कुछ चीज़ों को कवर करते होंगे, कुछ चीज़ों को छोड़ देते होंगे, लेकिन जो छोड़ दिए हैं उससे भी तो BPSC Question पूछ सकता है ना। तो मेरे नज़रिए से, मेरे समझ से आप दो मैगजीन पतली पतली उठा लीजिएगा, एडिटोरिया और वार्षिकांक, या पीडी और स्पीडी, या फिर पीडी और एडिटोरिया, और इन दोनों को फॉलो अप करके, दोनों को मिला करके मंथ वाइज आप जो है कवर कर लेंगे, ठीक है ना। पीडी में क्या है, बहुत लोग डर जाते हैं कि दो सौ पन्ना का पीडी आता है, सब पढ़ना पड़ेगा। तो मैं बता दूंगा वीडियो के लास्ट में कि पीडी से क्या क्या चीज़ें आपको पढ़नी चाहिए, ठीक है। लेकिन स्पीडी और एडिटोरिया और पीडी कोई दो मैगजीन को मिला करके आप पढ़ेंगे तो सबसे बेस्ट हो जाएगा, ठीक है। उससे भी बेस्ट क्या होगा कि एक सब्जेक्टिव Current Affairs की बुक पढ़िएगा और एक वन लाइनर की बुक पढ़िएगा। वन लाइनर कहने का मतलब क्या हुआ, वन लाइनर कहने का मतलब स्पीडी, एडिटोरिया, और सब्जेक्टिव कहने का क्या मतलब हुआ, प्रतियोगिता दर्पण जैसा कि मैगजीन, घटना चक्र का जैसा मैगजीन अगर सब्जेक्टिव में है, ठीक है, तो उन सबको सब्जेक्टिव के रूप में आप पढ़िएगा, ठीक है। इससे क्या होगा कि जैसे मान लीजिए एक एग्जाम्पल लेते हैं कि रवांडा के प्रधानमंत्री की भारत यात्रा दिसंबर या जनवरी में हुई, लेकिन रवांडा है कहाँ पर, अफ्रीका में है, इसकी राजधानी कहाँ पर है, इसके प्रधानमंत्री कौन थे, इसके राष्ट्रपति कौन है, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको जो है सब्जेक्टिव मैगजीन में दी रहती है, तो वहाँ से आप कवर कर सकते हैं। मैंने भी क्या किया था कि Pratiyogita Darpan as a subjective magazine ली थी, और इसके अलावा जो है G K today dot in नाम की एक वेबसाइट आती है, उससे मैंने अपने Current Affairs के नोट्स बनाए थे और कवर किए थे, ठीक है। विजन I S और दृष्टि आई ए एस का भी मंथली कंपाइलेशन आता है, लेकिन ये यूपीएससी के लिए बेस्ट है, BPSC में इतना करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत वास्ट हो जाता है, ठीक है। जो लोग कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है, लेकिन मैं नहीं सजेस्ट करूंगा आपको, समय बर्बाद होगा, नहीं समझ में आएगा तो दिमाग खराब होगा आपका, ठीक है। तो जो ईजी है वो पढ़िए। अब मैं बताता हूँ कि मैंने क्या किया था। तो मैंने बताया ही कि प्रतियोगिता दर्पण मैगजीन को मैंने फॉलो किया था, इसके मंथली वाइज मैंने नोट्स बनाए थे, ठीक है। जी के टुडे डॉट इन से भी नोट्स बनाए थे, और जनवरी अगर मैंने पीडी का बनाया है तो उसी पेज में जीके टुडे डॉट इन का भी मैं करंट अफेयर लिखता था, और दोनों को एक ही कॉपी में लिख करके मंथ वाइज चार बार पांच बार रिवीजन करता था, जितने बार भी मैं कर सकता था। तो ये मैंने किया था, ठीक है। और सिक्सटी सिक्स BPSC prelims में जो क्या हुआ था कि उसमें मुझे टाइम कम मिला था, तो मैंने स्पीडी को जो है ना वो पाँच बार पढ़ लिया था, खाली स्पीडी के मैगजीन को पाँच बार पढ़ लिया था और उसी से क्वेश्चन मैंने बना लिए थे मैक्सिमम जितने मैं बना सकता था कम समय में। तो ये चीज़ें आप कर सकते हैं। तो सिक्सटी सिक्स में मैंने स्पीडी को ही मैं फॉलो किया तो भी सिक्सटी सिक्स का प्रीलिम्स हुआ। चौंसठवीं और पैंसठवीं में मैंने ये सोर्सेस फॉलो किए थे प्रतियोगिता दर्पण और जीके टुडे डॉट इन का, तो चौंसठवीं भी क्लियर हुआ और पैंसठवीं भी क्लियर हुआ। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि जो भी सोर्स को फॉलो कर रहे हैं उसी को फॉलो कीजिए और उसका चार से पाँच बार रिवीजन कीजिए, बेस्ट होगा, उससे बेस्ट कुछ भी नहीं हो सकता है, ठीक है। अब सवाल होता है कि आप क्या कर सकते हैं, फिर भी बहुत लोगों के मन में कन्फ्यूजन रहेगा कि इतने चार पाँच बार रिवीजन करना है तो कैसे करेंगे। तो देखिए इसमें क्या है ना कि डेली रूटीन बनाइए कि दो घंटे आप जो है एक महीने के करंट अफेयर को पढ़ेंगे, खाली दो घंटे आप एक ही महीने के करंट अफेयर को पढ़ेंगे डेली बेसिस पे। तो अभी से भी लीजिएगा, जैसे कि मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आपका सत्ताईस नवंबर को, ठीक है, तो तेईस जनवरी को एग्जाम होगा, तो ल-, तो लगभग दो महीने का समय है। तो आप लिख दीजिएगा ना कि अट्ठाईस तारीख, उनतीस तारीख, तीस तारीख ऐसे करके, और यहाँ से अगर दो घंटे दो घंटे दो घंटे पढ़े तो अगर ये चीज़ें आप पढ़ते हैं तो कितने दिन में कवर हो जाएगा, बारह महीने का बारह दिन में कवर हो जाएगा, है ना। तो बारह दिन में कवर हो जाएगा, दो महीना मतलब साठ दिन, साठ दिन मतलब पाँच बार आप कर सकते हैं उसको रिवीजन। अगर दिन कम हुआ तो कम से कम चार बार तो रिवीजन कर ही सकते हैं। तो डेली रूटीन बनाइएगा कि दो घंटे हमको एक महीने के करंट अफेयर को ज़रूर करना है। और उससे रिलेटेड यूट्यूब पे वीडियो देख लीजिएगा, बहुत सारे प्रैक्टिस सेट करवाते हैं, आप देख लीजिएगा कि आपने जो पढ़ा है वो आप सही पढ़े हैं कि नहीं पढ़े हैं, ठीक है। अगर आपको लग रहा है कि आपके माथा में कुछ भी नहीं घुस रहा है तो फिर से पढ़िए उसको, समझ गए ना। तो यूट्यूब पे बहुत सारे प्रैक्टिस सेट करवाते हैं, उससे भी आप मिला करके मदद ले सकते हैं। प्रतियोगिता दर्पण का ये मैगजीन है फरवरी मंथ का, फरवरी मंथ का इसका मतलब इसमें करंट अफेयर किस महीने का होगा, तो ये जनवरी का नहीं होगा, ये होगा आपका दिसंबर का। तो काफ़ी पुरानी मैगजीन है, मेरे फ़ोन में थी तो मैं इसी को दिखला देता हूँ। तो ये दिसंबर 2020 का करंट अफेयर हो। तो मैं क्या करता था कि इसमें कौन कौन सी चीज़ें पढ़ा करता था, तो देखिए यहाँ पर जो आपको पढ़ने वाली क्या क्या चीज़ें, राष्ट्रीय घटनाक्रम, ठीक है, ये पढ़ेंगे, अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम पढ़ेंगे, आर्थिक वाणिज्यिक परिदृश्य को पूरा कवर करने की जरूरत नहीं है, जैसे मौद्रिक दर जो होता है ना वो हर एक बार अपरिवर्तित रहा, तो इन सबको नोट करने की जरूरत नहीं है, हर एक बार बदलते रहता है, ठीक है। नवीनतम ज्ञान, नवीनतम सामान्य ज्ञान जिसमें नियुक्तियां होंगी, पुरस्कार होगा, निधन होगा, तो ये सब चीज़ें आपको यहाँ से मिल जाएंगी। उसके बाद है खेल कूद, ठीक है, बहुत अच्छे से करेंगे। और लास्ट में होगा स्मरणीय तथ्य, बाकी इसमें से कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। और इसके अलावा जो आप मैगजीन फॉलो कर रहे हैं, जिसका भी एडिटोरिया का फॉलो कर रहे हैं, स्पीडी का फॉलो कर रहे हैं, दृष्टि का फॉलो कर रहे हैं, घटना चक्र फॉलो कर रहे हैं, उन सबको इसके साथ में या इसको उन सब के साथ में मिला करके पढ़ लेंगे। देखिए ये है जी के टुडे डॉट इन की वेबसाइट, ठीक है, ये रहा इसका address G K today dot in, Google में मारिएगा आसानी से मिल जाएगा। इसके थोड़े नीचे आइएगा तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, Current Affairs मंथली, है ना, नवंबर, अक्टूबर, सितंबर, अगस्त, जून, जुलाई। हिंदी मीडियम वाले यहाँ पर क्लिक करेंगे तो पहले इंग्लिश मीडियम वाले समझा देते हैं। जैसे नवंबर में गए, जैसे पहले नवंबर में मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर देखिए बहुत छोटा सा और बहुत अच्छा सा लिखा हुआ है। क्या है कि Delhi adds Kartarpur Sahib Velankanni to pilgrim scheme, ठीक है, और इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पर लिखा हुआ है। बस इतना ही आप कर लेंगे कि ये वाला अंग्रेजी मीडियम वाले इसको नोट कर लेंगे और नोट करने के बाद जो है इसके बारे में थोड़ा सा यहाँ पर पढ़ लेंगे। कुछ खास चीज़ें मिली यहाँ से, जैसे कि मुख्यमंत्री तीर्थ यात्रा योजना, है ना, तो ये वाला चीज़ आपको अगर मिला तो ये कॉपी में आप नोट कर सकते हैं। यही मैंने किया था कि डेली जा करके यहाँ से मैंने लिख लिया था, है ना। और यहाँ पर देखिए नीचे आइएगा ना तो डेली बेसिस पे आपको जो है तकरीबन कितना है, 57 पेजेस है अभी तक। आपको बस क्या करना है कि यहाँ का हेडलाइन लिख लेना है और थोड़ा सा नीचे में पढ़ लेना है जिस भी मीडियम से है, और उसको अपने कॉपी में नोट कर लेना है। 2 से 3 लाइन में एक न्यूज़ को नोट कर लेना है, ठीक है। हिंदी मीडियम वाले के लिए थोड़ा सा मैं दिखा देता हूँ। हिंदी मीडियम वाले यहाँ पर क्लिक करेंगे हिंदी Current Affairs में। अब हिंदी मीडियम वाले जब वहाँ पर क्लिक करेंगे ना हिंदी Current Affairs के लिए, तो इस तरह से डेट वाइज आपको करंट अफेयर मिल जाएंगे। फिर यहाँ पर क्लिक करके वहाँ से जो मेन मेन न्यूज़ होंगे उसको वन लाइन में आप नोट कर सकते हैं। तो अंतिम में कंक्लूड करता हूँ मैं कि आप एक ही सोर्स को फॉलो करेंगे बेस्ट होगा, किसी दो मैगजीन को फॉलो करेंगे और उसी को 4-5 बार रिवीजन करेंगे। जो नोट्स मेकिंग की बात मैंने की वो उन लोगों के लिए है जिनके पास टाइम है। जिन लोगों के पास टाइम नहीं है, जो वर्किंग है, उनको नोट्स बनाने की ज़रूरत नहीं है। वो केवल कोई एक मैगजीन को पकड़ लेंगे और उसी को 4 से 5 बार रिवीजन करेंगे, ठीक है। बेस्ट क्या था, मैंने क्या किया, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। बाकी आप पर है कि आप कैसे चीज़ों को लेते हैं, ठीक। लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपके सभी के सभी क्वेश्चन करेक्ट हो जाएंगे, डिपेंड करता है आपके रिवीजन पे, और जिस भी सोर्सेस को आप फॉलो कर रहे हैं उसको आप फॉलो करिए, ठीक है। मेहनत कीजिए, 4 से 5 बार रिवीजन कीजिए, डेली रूटीन बनाइए, 2 घंटे डेली करंट अफेयर पढ़िए, यूट्यूब की वीडियो या कहीं से भी प्रैक्टिस सेट से प्रैक्टिस कीजिए, देखिए, अपने नॉलेज को जानिए। अगर आप सही दिशा में जा रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो दोबारा वर्क कीजिए। करंट अफेयर से मैक्सिमम क्वेश्चन आपके कवर हो जाएंगे, ठीक है। फिलहाल इतना ही था, मुझे जो सही लगा मैंने आपको बता दी। धन्यवाद।